Please subscribe and press bell icon for more videos.
Welcome students, my extra class में आपका स्वागत है। हमारा आज का टॉपिक है successor and predecessor. वीडियो को शुरू करने से पहले please like and share my video and please subscribe my channel. ठीक है, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, ठीक है, तभी आपको ये टॉपिक अच्छे से क्लियर हो पाएगा। ठीक है, सबसे पहले हम करेंगे कि ये जो सक्सेसर है और predecessor है इसका मतलब क्या होता है। ठीक है, देखो सक्सेसर में अकॉर्डिंग टू डेफिनेशन देखो इसकी क्या बन रही है, the number, the number just after a given number, just after a given number वो हो जाएगा सक्सेसर। और predecessor में क्या है हमारा, the number just before a given number. ठीक है, just before a given number वो हमारा हो जाएगा predecessor. ठीक है, सिंपल क्या है, आफ्टर का मतलब होता है आपका बाद और बिफोर का मतलब होता है पहले। मतलब कोई भी नंबर आपको दिया गया होगा, अगर आपने उसका सक्सेसर निकालना है तो आपने क्या करना है, उस नंबर के आगे वाला जो नंबर आएगा वो होगा सक्सेसर, predecessor होगा उसी नंबर का अगर हमने predecessor निकालना है तो वो हो जाएगा उस नंबर के एग्जैक्ट पीछे वाला नंबर। ठीक है, वो होगा हमारा predecessor. क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा जी। ठीक है, और एक दूसरा हम कह सकते हैं इसको सक्सेसर में हम क्या करते हैं, नंबर जो वन है ना जो उसमें ऐड करते हैं सक्सेसर में, और predecessor में करते हैं वन को सब्ट्रैक्ट। ठीक है, ये डिफरेंस है दोनों में कि predecessor में एक पीछे वाला नंबर लिखते हैं और सक्सेसर में किसी भी नंबर का जो उसके आगे आएगा वो लिखते हैं। ठीक है, देखो अब एग्जाम्पल के अकॉर्डिंग करते हैं। मान लो हमारा क्वेश्चन है, उसी नंबर का मैं सक्सेसर और predecessor दोनों ही निकाल दूंगी एक साथ में। ठीक है, ठीक है, देखो इसमें क्या करना, मान लो हमारे पास एक क्वेश्चन है टू हंड्रेड फोर्टी फाइव। ठीक है, सिंपल है। देखो मैंने क्या बताया कि इस नंबर का सक्सेसर निकालेंगे तो क्या आएगा, जस्ट इसके आगे वाला जो नंबर होगा वो। ठीक है, तो क्या करेंगे हम इसमें करेंगे प्लस वन। ठीक है, आपने ये इस बात का ध्यान रखना है कि प्लस करते टाइम आपने ऐसे नहीं कर देना जैसे मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था प्लेस वैल्यू वाली में कि प्लस हमेशा हम ये वाली जो साइड है ना राइट साइड से करते हैं, ना कि ये वाली साइड से। ये नहीं है कि आपने यहाँ वन लिख दिया तो ये आ जाएगा इसका predecessor, ये गलत है। ठीक है, ऐसे नहीं करना है। कहाँ से स्टार्ट करते हैं हम, ये वाली राइट साइड से। ठीक है, आपने क्या करना है, इस फाइव में सिर्फ वन को प्लस कर दो, सिक्स आ गया, ये four as it is and two.
ये आ गया हमारा 245 का सक्सेसर। क्लियर? देखो अब predecessor में क्या करेंगे, ठीक है, अगर हमने इसी 245 का predecessor निकालना है, मतलब कि हमने क्या करना है, डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हमने इसमें क्या करना है, वन को सब्ट्रैक्ट करना, वन को माइनस करना है इसमें से, ठीक है। फिर से पहले की तरह जैसे हमने एडिशन की थी राइट साइड से, predecessor में भी हमने क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है इधर वाली साइड से। ये नहीं है कि ये वाली साइड से करना है, आगे वाली से, ऐसे नहीं करना है, यहाँ से करना है, पीछे से, ठीक है, राइट साइड से। देखो सब्ट्रैक्ट कर दो, फाइव में से वन गया, ये आ गया four, four as it is and two. तो क्या किया, टू फोर्टी फाइव के जो अगले वाला है बिल्कुल नंबर वो है टू फोर्टी सिक्स और पीछे वाला है टू फोर्टी फोर। आगे वाला निकालेंगे तो सक्सेसर हो जाएगा, पीछे वाला निकालेंगे तो predecessor, ठीक है। I hope आपको क्लियर हो गया हो, ठीक है। अब कोई और क्वेश्चन कर लेते हैं, ठीक है। मान लो अगर आपके क्वेश्चन में आ जाए लास्ट में नाइन, ठीक है, बच्चे क्या हैं इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं मोस्टली, ठीक है। सिंपल तरीका है, आप क्या करो फिर वन प्लस कर दो। अब क्या करोगे, अगर आपने ये आइडिया लगाना है कि हम ऐसे कर लेंगे कि नाइन्टी नाइन के पीछे क्या आएगा तो क्या है आगे आएगा, कंफ्यूजन हो जाती है इसमें। सिंपल यही है कि आप ऐड कर लो इसमें वन सक्सेसर में और सब्ट्रैक्ट कर लो वन predecessor में। ये सिंपल मेथड है, बिल्कुल भी आपका क्वेश्चन गलत भी नहीं होगा और कोई कंफ्यूजन भी नहीं होगी, ठीक है। देखो अब क्या है इसमें, अगर देखो ये ये जो लास्ट क्वेश्चन था ना, इसमें कोई कैरी नहीं थी। अगर कैरी ना हो तो, तो आप सिंपल लास्ट टू डिजिट्स देख के कर लेते हो कि फोर्टी फाइव के आगे वाला फोर्टी सिक्स आ जाएगा, टू एज it is. अगर बाय चांस ऐसा ना हो तो हम क्या करते हैं, वन को ही प्लस करना पड़ेगा। इसलिए यही जो मेथड है ये आपके लिए सही रहेगा कि आप वन को ही प्लस करो, क्योंकि कई बार नहीं पता लगता कि लास्ट वाले डिजिट से गलत भी हो जाएगा क्वेश्चन आपका, ठीक है। देखो लास्ट में प्लस कर दो इसको, नाइन प्लस वन हो गया टेन, जहाँ पे आ गई ज़ीरो, ठीक है, आगे वाले पे आ जाएगा कैरी, ठीक है। तो फिर से नाइन प्लस वन हो गया टेन, ठीक है, फिर से ज़ीरो, आगे वाले पे आ गया carry, one plus one two. तो ये जो three thousand one hundred ninety nine है, इसका जो सक्सेसर है वो आएगा थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड। और अगर हम इसका predecessor निकालेंगे थ्री वन नाइन नाइन का, तो हम क्या कर देंगे, फिर से ही राइट साइड से हम इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे यहाँ से, ठीक है। सो नाइन में से वन गए eight, nine as it is one three, ठीक है। तो ये predecessor इसका ये वाला आया है, ठीक है, सक्सेसर आएगा ये, मैंने शॉर्ट में लिख दिया एस और पी, ठीक है। सो आगे देख लो, अगर बाय चांस आपके क्वेश्चन में ज़ीरो आ जाती है लास्ट में तो क्या करेंगे हम? ठीक है, देखो ये क्वेश्चन थोड़ा बड़ा ले लेते हैं, ठीक है। इसमें क्या है, सक्सेसर निकालना है तो वन प्लस करोगे लास्ट से, ठीक है। सक्सेसर तो इजीली कर लोगे आप लोग, predecessor में कई बार कंफ्यूजन हो जाती है सब्ट्रैक्शन के केस में अगर ज़ीरो आ जाए। सिंपल क्या करो, कैरी, देखो अब ज़ीरो में से वन नहीं जाएगा, ठीक है, क्या करना पड़ेगा, कैरी लेना पड़ेगा साथ वाला जो नंबर होता है उससे। पर यहाँ पे भी ज़ीरो है, यहाँ पे भी आप कैरी नहीं ले पाओगे, तो नेक्स्ट वाले भी आ जाओ, इसमें से भी कैरी नहीं आएगा क्योंकि हमारी ज़ीरोज़ आ गई हैं। कहाँ कैरी कहाँ से जाएगा, ये वाले से। अगर आप कैरी लेते हो तो ये थ्री है, यहाँ पे बच जाएगा टू और यहाँ पे बन जाएंगे टेन, टेन, ठीक है। फिर आ गया यहाँ से नाइन, क्योंकि इसने कैरी ले लिया, यहाँ पे बन जाएंगे टेन, ठीक है। अब कैरी यहाँ तक पहुँचेगा तो यहाँ पे फिर से रह जाएंगे नाइन और यहाँ बन गए टेन, टेन में से बन गए नाइन, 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 टू, टू, ठीक है। तो ये जो है ट्वेंटी थ्री थाउजेंड का सक्सेसर ये आ गया, predecessor आ गया ये, ठीक है। I hope आपको क्लियर हो गया हो मेरा ये टॉपिक आज का पढ़ाया हुआ। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन या क्वेरी हो इससे रिलेटेड, आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो, ठीक है। Please share this video and like this video and please subscribe my channel. Thank you for watching.